ये जुल्म किया है मुसलमानों पे, हिंदुस्तान में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है।
अब सत्तावन सदस्यों वाले मुस्लिम देशों के सबसे बड़े संगठन OIC ने भी अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण पर अपना बयान जारी किया है।
किसी भी सत्तावन इस्लामिक ममालिक में से किसी एक मुल्क ने आप मुझे बताएं जिसने ये कहा हो कि पायन ए तुसां की कीता।
और इस बयान को सुनकर ऐसा लग रहा है कि OIC को राम मंदिर के निर्माण से काफी मिर्च लगी है।
सत्तावन सदस्यों वाले मुस्लिम देशों के सबसे बड़े संगठन OIC ने कहा है कि जिस तरह से सैकड़ों साल पुरानी बाबरी मस्जिद को ढहाकर उसकी जगह मंदिर बनाया गया है, वो एक चिंता का विषय है।
वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी।
OIC के मुताबिक राम मंदिर बनना एक खतरनाक बात है।
ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए।
मैं that's why I am saying कि ये आपको ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है इसको समझने की ज़रूरत है और आपको देखना है तो how the world is responding India.
देख, सबूत ना तुझे देने की जरूरत है, ना तेरे अब्बा को देंगे, ना तेरे बाप पाकिस्तान को देंगे।
दुनिया भर से और भी बहुत मुबारकबादें भारत पहुंच रही हैं इस सिलसिले में।
Nobody is responding India the way Pakistan is responding.
और काफी लीडर्स की तरफ से जो है और दुनिया के वो भी मुबारकबादें दी गई हैं इंडिया को, मोदी साहब को कि जनाब आपको बहुत बहुत मुबारकबाद।
देखिए, हमारी तो आदत सी बन गई है कि हमें हर चीज में बोलना होता है और, और नेगेटिव ही बोलना होता है।
तो लेकिन पाकिस्तान में जो है वो तो गुस्सा है और मिर्चें लग गई और बहुत इसके ऊपर स्टेटमेंट भी जारी हुई है दफ्तर खारजा की तरफ।
ये फैसला सरासर गलत है सर।
अच्छा, सही क्या है सर?
मस्जिद थी उधर, मस्जिद रहना, मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह का घर कोई नहीं गिरा सकता सर। ये जुल्म किया है मुसलमानों पे, हिंदुस्तान में मुसलमानों पे जुल्म हो रहा है।
अच्छा, इस वजह से हो रहा है?
नहीं, इस वजह से नहीं, वैसे वो मुसलमानों को पसंद नहीं करते।
तो वहाँ पर जब रिसर्च की गई पहले आ, किसी का अगर हमारे लिए मस्जिद अल्लाह का घर है तो मंदिर भी हिंदुओं के लिए तो उसका भी अल्लाह का घर होगा ना।
नहीं तो रिसर्च किसने की है?
वहाँ पर बाहर से साइंसदान बुलवाए गए, जब रिसर्च की तो वहाँ से मंदिर मंदिर के निशानात मिले ना भाई।
ये सारा झूठ है सर। रिसर्च कराने वाले भी हिंदू, करने वाले भी हिंदू, ये सब झूठ है।
मतलब सब झूठ है।
झूठ है।
पहले मैं वहाँ पर मस्जिद ही थी।
हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद थी। जी।
अच्छा तो आपके पास हम अभी वो हमसे सबूत मांगेंगे, वो कहेंगे कि भाई Pakistaniyo के पास क्या सबूत है कि वहाँ पर तो पहले मंदिर था, तो आप हम सबूत क्या देंगे उन्हें?
तो उनके पास क्या सबूत?
देख, सबूत ना तुझे देने की जरूरत है, ना तेरे अब्बा को देंगे, ना तेरे बाप पाकिस्तान को देंगे। हमने जहां सबूत देने थे, जहां पे केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में, वहां पर सबूत दिए हैं और एक दो सबूत नहीं दिए हैं।
एक दो सबूत नहीं है, हजारों सबूत हैं। और जो पढ़े लिखे पाकिस्तानी हैं, जो मामला समझते हैं, वो समझ गए हैं कि हिंदू राइट है यहां पर।
देखिए, बाबरी मस्जिद बनी, उसके नाम से जाहिर है कि बाबर ने मस्जिद बनाई, 1524 में बनाई उसने। राम की जन्मभूमि 9000 साल पुरानी। जब फॉरेन इन्वेडर्स यहां पे आए, उन्होंने 60,000 मंदिरों को तोड़ के मस्जिदें बनाई। हाई कोर्ट ऑफ इलाहाबाद से ये चीज शुरू हुई, उसके बाद ये सुप्रीम कोर्ट में गई। सुप्रीम कोर्ट ने 90,000 डॉक्यूमेंट्स जो है एज ए एविडेंस 8 जबानों में पढ़े हो, तब उन्होंने कंक्लूड किया कि this was a birth place of Ram.
अभी मैं आपको एक चीज़ बताऊं, हमारे इस्लाम में आने से पहले, इस्लाम तो अभी हज़ार साल हुए ना, ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार साल, चौदह सौ साल हुए, चौदह सौ साल हुए इस्लाम आए को। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब बर्रे सगीर के अंदर तबलीग की तो हम सारे पहले, आपका नाम क्या पूरा?
वकास अहमद।
वकास अहमद। आपकी कास्ट क्या है?
गुज्जर साहब।
गुज्जर सिंह। गुज्जर की आप हिस्ट्री निकाल कर देखेंगे, सारे आपको हिंदू मिलेंगे हजार साल पहले। मानते कि नहीं मानते?
मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, हम तो मुसलमान हैं ना।
मुसल आप मुसलमान हुए ना भाई।
अवासों वाले बाजार में एक रात मस्जिद है, आप अभी मान सकते हैं भी एक रात मस्जिद तो बन सकती है?
जी।
तो क्या उनके पास क्या सबूत है?
हजारों सबूत दिए हैं, और ये सबूत आज के नहीं है, हमारे बनाए हुए सबूत नहीं है। उनमें जो मुसलमान तुम्हारे जो यहां पर डकैत आए थे, जो राजा बन बैठे थे, उनकी लिखी किताबें, मुसलमानों द्वारा लिखी गई किताबें, उनमें रेफरेंस है, उनमें लिखा गया है कि वहां मंदिर था और तोड़कर बनाया गया। उसको भी झुठला दोगे? और तुम्हारे मानने न मानने से क्या होता है? मैं मानने से इनकार करता हूं कि तुम अपने बाप के असल बेटे हो, तुम नाजायज बेटे हो। अब तुम मुझे लाकर डीएनए रिपोर्ट तक दे दोगे, मैं मानूंगा ही नहीं, तो क्या कर लोगे तुम? मुझे गालियां ही दोगे ना, बोलोगे कि झाला साहब सारे सबूत दे दिए मैंने, ये मानता ही नहीं है। वही सब तुम्हारा हो रहा है, क्योंकि हमने सारे सबूत दे दिए हैं, और एक आध नहीं है, हजारों सबूत हैं, हजारों, और आज के नहीं, हजारों साल के सबूत हैं। और तुम्हारे मानने न मानने से कोई फर्क नहीं पड़ता। जो सच है वो सच है, सच को कोई झूठ दबा सकती है वक्ती तौर पर, मिटा नहीं सकती। और सच आज सामने आ गया है। सच यही है कि अयोध्या का मंदिर है, वहां पे पहले भी मंदिर था, आज भी मंदिर है। सच यही है कि गोरी गजनवी आए, सत्रह बार सोमनाथ को उन्होंने तोड़ा, गोरी गजनवी दफन हो गए, सोमनाथ आज भी है।
नहीं, मेरी बात सुने ना, उनका जो जज है सुप्रीम कोर्ट के, वो कौन है?
कोशिश तो कर रहा हूँ। कौन है?
कौन है? हिंदू है ना। तो हाँ, आपको अपना मजहब कितना प्यारा है?
बहुत ज्यादा प्यारा, बहुत जान से भी प्यारा मजहब।
अल्हम्दुलिल्लाह।
हाँ, वो तो हिंदुओं को भी अपनी जान से प्यारा होगा, ईसाइयों को भी होगा, क्रिश्चियंस को भी।
तो मेरी बात सुने ना, आपको नहीं भाईजान पता ये क्या हो रहा है, ये बड़ी ऊपर की गेमें हैं, ये सारी यहूदी लॉबी है।
अच्छा, अब आप सीधे यहूदियों की तरफ चले गए, उन बेचारों को तो बीच में कोई कसूर भी नहीं है।
वो उधर
हमारे माइंडसेट ऐसे बना दिए गए हैं कि जो भी बात होती है पे डाल दो, अच्छा अमेरिका पे डाल दो, हमें बड़ा आसान है हमारे लिए।
उधर मस्जिद थी, अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद, अल्लाह पाक कोई ऐसा वक्त आएगा फिर मस्जिद ही बनेगी इंशाअल्लाह।
तो मुगलों के पहले कौन था भाई यहां पे? मुगलों के पहले कौन था? कोई नहीं था, सन्नाटा था, वीरान था, कोई नहीं था ना। जाकर अपने बाप दादा का नाम पूछ, हिंदू नाम निकलेगा। फालतू की बात। देखिए यही प्रॉब्लम है, लोगों को यही बताया गया है कि मतलब ये विश्वास करते हैं। आप सोचिए कि मुगलों से पहले तो यहां कुछ था ही नहीं, मुगल ही मालिक थे यहां के। अरे मुगल इन्वेडर्स थे, लुटेरे थे, हमलावर थे, आपके बाप दादा को आकर मारा काटा और आप लोगों ने डर के मारे, तलवार के डर के मारे आप लोगों ने सलवार पहन ली। लेकिन इस सच्चाई को कोई कबूल नहीं करेगा ना। क्यों? क्योंकि फिर कमजोर साबित हो जाएंगे, और कमजोर तो हैं ही आप। इतनी सी यहूदी लॉबी ने पूरी दुनिया में आप लोगों की बैंड बजा रखी। तो कहते हैं कि हम तो जी एक सौ काफिर पे भारी। काय बात के भारी है भाई, किस बात के भारी? कोई अचीवमेंट बता दो। आप जाकर हिस्ट्री पढ़िए, जितनी यूरोप की कंट्रीज में, जो यूरोप कह रहा हूं, जो बाकी जगह पे जो मुस्लिम कंट्रीज बनी, वो आज से पचास साल पहले, सौ साल पहले, डेढ़ सौ साल पहले, दो सौ साल पहले, तीन सौ साल पहले क्या थी, वो बदल गए क्योंकि उन्होंने रेजिस्ट नहीं किया। भारत क्यों नहीं बदला? समझिए, भारत इसलिए बदला क्योंकि भारत ने लड़ाई लड़ी, इसलिए आज भी हमें। और लड़ाइयों की बात करेंगे तो फिर इतिहास हमारा भी थोड़ा पढ़ लीजिए ना भाई, सिर्फ अपना ही इतिहास पढ़ेंगे, हमारा भी इतिहास पढ़िए। आपका तो चौदह सौ साल का इतिहास है, हमारा तो चौदह हजार चालीस हजार साल पुराना इतिहास है यार। तो अगर आप इतनी पुरानी चीज को ठुकराएंगे, नकारेंगे, तो आपके ठुकराने नकारने से सच्चाई नहीं बदल जाती और न बदलेगी। क्योंकि हमारे धर्म ग्रंथों में किसी दूसरे मजहब का, पंथ का जिक्र ही नहीं है। क्यों? क्योंकि उस समय कोई था ही नहीं, आप में से कोई नहीं था, सिर्फ हम थे। तो शाश्वत सत्य यही है।